दोस्तों 10 में से 7 लोग ऐसे होते ही होते हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी ना कभी लोअर बैक पेन महसूस किया होगा। ये लोअर बैक पेन होने के बहुत से कारण हो सकते हैं। पहला तो सबसे मुख्य कारण है हमारे बॉडी का पोस्चर का गलत होना, यानी आपकी जॉब ऐसी है कि जिसमें आपको घंटों तक एक ही जगह पर बैठ के काम करना पड़ता है और आप उस काम में इतने मगन हो जाते हैं कि उठना भूल जाते हैं, थोड़ा मूव होना भूल जाते हैं। इसके कारण क्या होता है कि धीरे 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 हमारा बॉडी पोस्चर जब बिगड़ता है तो आपकी स्पाइनल कॉर्ड के निचले हिस्से पर एक तरीके की टेंशन क्रिएट हो जाती है। और ये जब टेंशन क्रिएट हुई और ये दर्द जो है एक दिन में डेवलप नहीं हुआ कि आप एक दिन बैठे और दूसरे दिन जाके आपको लोअर बैक पेन हो गया, बल्कि ऐसी समस्या होने के में बहुत वक्त लगता है, बहुत टाइम लगता है। तो अगर आप आज ही अपने बॉडी का पोस्चर सही कर लें तो इस समस्या से निजात पाने में आपको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। एक तो हो गया बॉडी पोस्चर, दूसरा अगर आपको कोई इंजरी हो गई हो या कि फिर अर्थराइटिस की समस्या हो या कि फिर आपका काम ऐसा है जिसमें आपको बहुत वेट उठाना पड़ता है, या कि कभी-कभी लोग जिम में वर्कआउट करते वक्त ध्यान नहीं देते और अपनी क्षमता से ज़्यादा अचानक से वेट उठा लेते हैं या प्रॉपर वार्म अप नहीं करते, इसकी वजह से भी धीरे-धीरे लोअर बैक पेन डेवलप हो जाता है। या कि फिर कभी ऐसा हो कि कोई एक्सरसाइजेज आप गलत तरीके से करें, उसकी वजह से भी ये लोअर बैक पेन डेवलप होता है। अब देखिए, कारण कोई भी हो, समस्या का समाधान है। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ ऐसे चुनिंदा इजी लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त योगासनों के अभ्यास बताऊंगी जिनकी मदद से अगर आपको लोअर बैक पेन है तो उससे ओवरकम होने में आपको मदद मिलेगी, उससे निपटने में आपको मदद मिलेगी, उससे छुटकारा पाने में आपको मदद मिलेगा। और अगर नहीं है तो बेफिक्र हो जाइए, अगर इन आसनों का अभ्यास प्रतिदिन आप 10 मिनट मात्र करते रहें तो लोअर बैक पेन छूमंतर होगा। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि हर दिन 10 मिनट का वक्त निकाल के अभ्यास किया जाए। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आपको ये सभी पॉस्चर्स, ये सभी योगासन सिखाने के लिए। आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको वीडियो को अंत तक देखना है, एक एक बारीकी को अच्छी तरीके से समझना है। अगर आपको मेरा प्रयास पसंद आए तो आपको ये ज़रूर करना है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप में से बहुत से लोग वीडियोस तो देखते हैं, पसंद भी बहुत करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो अभी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को भी थम्स अप ज़रूर कीजिएगा, नीचे लाइक का बटन है ना, उसको दबा लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी?
तो सबसे पहला अभ्यास जो हम करेंगे वो है seated cat and cow stretch. इसका अभ्यास आप चाहें तो कुर्सी पे बैठे-बैठे भी कर लें जब आप काफ़ी देर तक अपनी कुर्सी पर बैठ के काम कर रहे हो। और जब आप योग अभ्यास कर रहे हो तो आराम से ऐसे पालती मार ली, क्रॉस लेग पोजीशन पे बैठ गए, दोनों हाथों को अपने घुटने के ऊपर इस तरीके से रख लिया और फिर उसके बाद ज़रा ध्यान दें कि सांस लेते हुए अपने चेस्ट को बाहर की तरफ पुश करें और अपनी एल्बो को इस तरीके से पीछे की तरफ स्लाइड करते हुए सांस लें और आर्च करें अपनी पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड को और छत की तरफ देखें। और सांस छोड़ते हुए धीरे से अपनी नेवल रीजन को पुल इन करें और अपनी नेवल रीजन को देखने की कोशिश करें और अपनी पूरी स्पाइनल कॉर्ड को राउंडेड कर दें, गोल गोल कर दें ऐसे। और सांस लें फिर से, सांस लेते हुए चेस्ट को बाहर की तरफ पुश करें। इस अभ्यास से आप देख रहे हैं गर्दन से लेके आपके पूरी की पूरी कमर तक कितना अच्छा पूरी स्पाइनल कॉर्ड को एक एक्टिवेशन मिल रहा है, जिससे एक एक वर्टिब्रा पे जो टेंशन हुई है गर्दन से लेके टेल बोन तक वो दूर हो जाएगी इस तरीके से। तो इसका अभ्यास कितनी बार करना है? कम से कम एक बार में 10 से 15 बार इसका अभ्यास इस तरीके से कर लें। सांस लेते हुए छत की तरफ देखें और सांस छोड़ते हुए अपनी नाभि की तरफ देखें ऐसे। अगर सांसों को सिंक्रोनाइज नहीं करना है, शुरू शुरू में नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ करें। जब कुछ दिन का अभ्यास हो जाए तो सांस लेते हुए आप छत की तरफ देखें, शोल्डर्स को पीछे की तरफ पुश करें, चेस्ट को बाहर की तरफ पुश करें इस तरीके से। और जब सांस छोड़ दिया है तो अपनी नाभि की तरफ धीरे धीरे देखें ऐसे इस तरीके से। गलती क्या नहीं करनी है आपको, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। बहुत से लोग ना बहुत फास्ट ऐसे अभ्यास करने लगेंगे, तो ऐसे अभ्यास ना करें, इससे आपकी स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी हो सकती है। इस तरीके से अभ्यास में आपको कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। हाँ, एक चीज़ का और सजेशन दूंगी, अगर आप सुख आसन के बजाय अगर आप वज्रासन में बैठ सकते हैं, अगर घुटने में दर्द नहीं है, एंकल्स में दर्द नहीं है, तो कोशिश करें धीरे-धीरे वज्रासन में बैठने की आदत डाला करें। तो आराम से ऐसे वज्रासन में बैठ गए हैं और दोनों हाथों को आपने ऐसे अपने घुटने के ऊपर रख लिया है और धीरे से सांस लेते हुए शोल्डर्स को रोल बैक किया। तो आप चाहे वज्रासन में करें, चाहे आप सुख आसन में करें और चाहे आप कुर्सी के ऊपर, तीनों में इसका अभ्यास कर सकते हैं। जब आप वज्रासन में बैठते हैं तो आपको और एडिशनल बेनिफिट मिल जाता है। क्या कि आपका पोस्चर जो है, आप देख रहे हैं इस कितनी अच्छी तरीके से पोस्चर जो है सही हो गया, पूरी रीढ़ की हड्डी एकदम सीधी हो गई। कभी-कभी जब आप कुर्सी में बैठते हैं या पालती मार के बैठते हैं तो स्पाइनल कॉर्ड का हल्का सा झुकाव होना लाजमी होता है, लेकिन जब आप वज्रासन में ऐसे बैठ के अभ्यास करेंगे तो पूरी स्पाइनल कॉर्ड ऑटोमेटिकली सीधी हो गई। वज्रासन में कैसे बैठना है? दोनों पैरों को घुटनों से मोड़ लेना है, दोनों पैर के अंगूठों को जोड़ के रखना है और एड़ियों को बाहर करके रखना है और फिर एड़ियों के ऊपर इस तरीके से आराम से बैठ जाना है और स्पाइनल कॉर्ड को सीधी रखना है। बहुत तन के नहीं बैठना है, नॉर्मल कि आपकी पूरी की पूरी रीढ़ की हड्डी, गर्दन कंधे एक लाइन में रहे। इसका भी अभ्यास 10 से 15 बार सांस लेते हुए छत की तरफ और सांस छोड़ते हुए नाभि की तरफ कर लें और बहुत जेंटली अभ्यास करें। तो हर दिन जब भी आप योग का अभ्यास करें उसके पहले एज अ वार्म अप इसका अभ्यास कर सकते हैं। पहला अभ्यास हो गया। अब दूसरे अभ्यास की तरफ आगे बढ़ते हैं। चूंकि आज की वीडियो फोकस्ड है लोअर बैक पेन के लिए, तो हम अपनी लोअर बैक पेन को रिलीज़ करने के लिए, क्योंकि लोअर बैक में हमारे बहुत सी टेंशन जो है हम कैरी करके रखते हैं, बहुत सा लोड रहता है, तो अब आ जाएंगे टेबल टॉप पोजीशन पे इस तरीके से, ठीक है। टेबल टॉप पोजीशन पे दोनों घुटनों के बीच में अपने कमर जितना फासला रखेंगे, दोनों कंधों को आ, देखेंगे कि आपकी कलाई के एक लाइन में हो, ऐसे हाथ आगे ना रहे। बहुत से लोगों के हाथ बहुत ऐसे आगे हो जाते हैं, ऐसे ना करें। तो कलाई और कंधा एक लाइन में हो, घुटना और हिप जो है एक लाइन में हो और दोनों पैरों के बीच में कमर जितना फासला हो और सामने देखें ऐसे। अब देखिए, ध्यान लाइए अपनी टेल बोन पर, यहाँ पर इस जगह पर अपनी रीढ़ की हड्डी का जो सबसे निचला हिस्सा है ना, यहाँ पर ध्यान लेके आइए। अब क्या करेंगे आप, धीरे से अपनी टेल बोन को ऐसे ढीला छोड़ा और फिर उसके बाद अंदर की तरफ ऐसे टक इन करें, ऐसे इस तरीके से ढीला छोड़ें और फिर उसके बाद टक इन करें, ऐसे ऐसे ढीला छोड़ें। इसको नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ भी अभ्यास कर सकते हैं और फिर टक इन करें। और अगर सांस के साथ करना चाहते हैं तो सांस लें, ऊपर करें और सांस छोड़ते हुए अंदर की तरफ ऐसे पुश करें, ऐसे सांस लिया और सांस छोड़ा, सांस लिया और सांस छोड़ा। तो इसका भी अभ्यास 10 से 15 बार इस तरीके से टेबल टॉप पोजीशन पे आके कर लें। जब आप इस तरीके से पुश कर रहे हैं अंदर की तरफ तो हल्का सा आपके नाभि के अराउंड, लोअर एब्डोमेन के अराउंड यहाँ पर आपको एक तरीके का खिंचाव महसूस होगा। तो ये बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है आपकी लोअर बैक की जो मसल्स हैं उनको स्ट्रेंथन करने के लिए। और जब मसल्स स्ट्रेंथन होंगी ना तो अपने आप वहाँ पर उन जॉइंट्स पर जो पेन होता है उसको रिलीज़ करने में आपको बहुत मदद मिलेगी। अब हम तीसरे आसन के अभ्यास की तरफ आगे बढ़ रहे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा मददगार है हिप जॉइंट्स के अराउंड जो टेंशन है उसको रिड्यूस करने में, वहाँ की मोबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करने में और उन जॉइंट्स पर ब्लड फ्लो इम्प्रूव करने में, उन मसल्स पर ब्लड फ्लो इम्प्रूव करने में, जिससे कि पेन को स्लोली एंड ग्रेजुअली आप रिड्यूस कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है कि आपको आना है टेबल टॉप पोजीशन पे इस तरीके से। जब आप टेबल टॉप पोजीशन पे आ जाएं तो फिर उसके बाद जो, जो मैंने मेजरमेंट टेबल टॉप की पिछली आपको पोस्चर में बताया था तो उसको आपने ध्यान में रखना है कि उसको सही तरीके से आप मेजर कर लें। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे कि ऐसे टेबल टॉप पोजीशन पे आने के बाद राइट पैर को दोनों हाथों के बीच में लेके आएंगे। अश्व संचालनासन का अभ्यास कर रहे हैं, राइट पैर को दोनों हाथों के बीच में लेके आए। एक चीज़ ध्यान रखें कि जब आप राइट पैर को दोनों हाथों के बीच में लेके आ रहे हैं तो आपके राइट एंकल और नी ये एक लाइन में हो ऐसे, और दोनों हथेलियों के बीच में हो। और उसके बाद अगर ऐसा ना हो, बहुत से लोग क्या करते हैं ना कि घुट पैर को पीछे रखेंगे और घुटने को ऐसे आगे रखेंगे इस तरीके से। इससे क्या होगा, अननेसेसरी आप अपने घुटने के अराउंड टेंशन क्रिएट कर रहे हैं और जो हिप हिप्स के अराउंड जो स्ट्रेच मिलने वाला था उसमें कमी आ जाती है। तो ये गलती ना करें। ये काफ़ी बार मैंने अपने स्टूडेंट्स को या बहुत से लोगों को देखा है, तो ये गलती ना करें। आप क्या करें, सिंपल टेबल टॉप पोजीशन पे आ गए हैं और फिर उसके बाद राइट पैर को दोनों हाथ के बीच में ऐसे रख लिया। क्लियर, बहुत सिंपल। देखें कि आपकी एंकल, आपकी एड़ी और आपका घुटना एक लाइन में हो और दोनों हाथों के बीच में रख लें इस तरीके से। अगर आपको ऐसे दोनों हाथ रखने में दिक्कत आ रही है ना, तो आप योगा ब्लॉक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसी योगा ब्लॉक हो अगर तो योगा ब्लॉक का इस्तेमाल कर लीजिए। अगर योगा ब्लॉक नहीं है तो ईंट आसपास होगी घर के, उसको ले लीजिए, उसको रख लीजिए और दोनों हाथों को ऐसे आपने अपने आराम से योगा ब्लॉक के ऊपर रख लेना। और फिर क्या करना है, जो पीछे वाला घुटना है ना, इसको पीछे ऐसे एक्सटेंड करना है ऐसे, और हिप को नीचे पुश करते रहना है। हिप को नीचे जब पुश करेंगे तो आपके लेफ्ट थाई के जो सामने की मसल्स हैं, हिप फ्लेक्सर्स है, इस पर अच्छा खिंचाव आ रहा है और साथ ही आपकी ग्लूट मसल्स, पूरे कूल्हे की जो हड्डियां हैं, इस पर असर आ रहा है और साथ ही लोअर बैक की जो टेंशन है उसको रिलीज करने में बेहद आपको मदद मिलेगा। तो इस तरीके से हिप को नीचे आप पुश करते जाएं, ऐसे साइड से देखें इस तरीके से। तो एक गलती दूसरी क्या करते हैं कि ऐसे जब दो पैर, राइट पैर को दोनों हाथ के बीच में रख लिया ना, तो इस तरीके से स्क्वायर का शेप ना आए। आपको क्या आ, क्या करना है कि लेफ्ट नी को ऐसे पीछे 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 एक्सटेंड करते जाना और हिप को पीछे, हिप को नीचे पुश करना है। आप देख रहे हैं मेरी एंकल और नी एक लाइन में है, ये इस तरीके से नहीं है। इसका विशेष ध्यान रखिए क्योंकि तुरंत आपने जब थोड़ा सा भी पैर को आगे पीछे किया और टेक्निक में कोई भी गलती की तो पॉस्चर का जो इफेक्ट है वो पूरा डिफरेंट हो जाता है पॉस्चर का। तो इस तरीके से करें और हिप को नीचे पुश करते रहे टुवर्ड्स द फ्लोर ऐसे, और सामने देखें ऐसे, ब्रीथ करते रहें। इस पॉस्चर को आप तीन बार करेंगे और कम से कम 10 से 30 सेकेंड इस पॉस्चर को होल्ड करके रखेंगे। ब्रीथ करते रहें, ब्रीथ करते रहें। जब एक पैर से अभ्यास कर लें अगर आपको योगा मैट, योगा ब्लॉक की ज़रूरत नहीं है तो इसको हटा दें। और फिर उसके बाद जब एक पैर से अभ्यास कर लें तो दूसरे पैर से भी सेम अभ्यास करें। अब मैंने लेफ्ट पैर को दोनों हथेलियों के बीच में लेके आ गई हूँ। अब सेम देखा आपने, यहाँ पर ये एक स्क्वायर का शेप बना हुआ है, तो मैं पीछे यानी राइट नी को पीछे एक्सटेंड करती जाऊंगी इस तरीके से, इस तरीके से, और हिप को जो है तो नीचे पुश करूंगी। एक और चीज़ का ध्यान रखिए, बहुत से लोग पीछे वाले पैर के टो को ऐसे टक करके रखते हैं, तो ऐसे टक ना करें, इसको धीरे से ऐसे बाहर की तरफ, आपके टो जो है वो बाहर की तरफ होंगे और सामने देखेंगे आप। सेम पोस्चर को होल्ड करके रखना है 10 या 30 सेकेंड और ब्रीद करते रहें, ब्रीद करते रहे, ब्रीद करते रहें और फिर उसके बाद पोस्चर को रिलीज कर दें और रेस्ट करें। जब आप राइट पैर से इस पोस्चर का अभ्यास कर लें तो लेफ्ट पैर से इस पोस्चर का अभ्यास करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अब लेफ्ट पैर को दोनों हथेलियों के बीच में लेके गए हैं और देखिए लेफ्ट एंकल और घुटना एक लाइन में है और पीछे वाली जो एड़ी नी है ना, राइट नी, अब देखिए ये स्क्वायर के शेप में है, तो इसको धीरे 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 ऐसे बाहर की तरफ पुश करेंगे। और एक ही चीज़ और, आपके घुटने टो को ऐसे टक नहीं करना है, बल्कि इसको बाहर की तरफ पॉइंटेड कर देना है। और जितना हो सके हिप को नीचे की तरफ पुश करें, फ्लोर की तरफ, मतलब टेंशन आप क्रिएट नहीं करेंगे तो वो चीज़ नहीं आएगी ऐसे। और फिर आप महसूस करेंगे कि पूरी राइट साइड की जो थाई के सामने की मसल्स हैं, हिप फ्लेक्सर्स हैं, इनमें बड़ा ही ज़्यादा बेहतरीन खिंचाव आ रहा है। आप चाहें तो योगा ब्लॉक का इस्तेमाल करें, योगा ब्लॉक की हाइट जो रखना चाहें इस तरीके से, या कम कर लें इसकी हाइट ऐसे, या तो फिर और कम कर लें, और जब ज़रूरत ना हो तो उसको हटा दें। तो इस पोस्चर का अभ्यास करने के बाद अब हम पेट के बल लेट जाएंगे। योगा मैट पर लेटने के बाद आप क्या करेंगे कि अपने दोनों हाथों को अपनी चेस्ट के साइड में, जो आपकी ये रिब केज है ना, रिब केज के एग्जैक्टली साइड में, आपके ब्रेस्ट के एग्जैक्टली साइड में इस तरीके से रखेंगे ऐसे। और फिर उसके बाद अपने जहाँ पर आपका हाथ है ना, वहीं पर आप अपनी एल्बो ड्रॉप करेंगे। अभ्यास कर रहे हैं बेबी कोबरा या सलंब भुजंग आसन का। तो जहाँ पर हाथ था वहाँ पर हमने अपनी एल्बो को रख दिया। एड़ियों को जोड़ के रखिएगा, घुटनों को जोड़ के रखिएगा, अपने चेस्ट को और हेड को ड्रॉप कर दीजिएगा। तो ये जो मेजरमेंट की टेक्निक मैंने बताई है ना, इसको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान में रखिएगा ऐसे। फिर सांस लें धीरे धीरे, हेड अप, चेस्ट अप, और बॉडी का वेट बहुत अच्छी तरीके से आपने अपने दोनों एल्बो पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड किया है और आप छत की तरफ ऐसे देख रहे हैं। जब आप छत की तरफ देखेंगे तो आप देखेंगे कि पेट पर दबाव आ रहा है, पूरी की पूरी छाती पर कितना अच्छा एक्सपेंशन हो रहा है, आपके दोनों बाजुओं पर बहुत अच्छी स्ट्रेंथ डेवलप हो रही है और सबसे ज़रूरी बात कि आपके कमर के इस वाले हिस्से पर बड़ा ही अच्छा एक खिंचाव आ रहा है। एक, एक ना ऐसा खिंचाव आएगा जिसमें आपको दर्द में बहुत राहत मिलेगी। तो ये अगर सलंब भुजंग आसन का अभ्यास आप करते रहते हैं तो आपको कमर से दर्द की समस्या, चाहे सर्वाइकल की, की समस्या हो, उसमें भी बड़ा आराम मिलेगा। ऐसे ऐसे। और इसकी सबसे अच्छी खासियत ये है ना कि जब आप भुजंगासन का अभ्यास करते हैं तो बहुत कम देर तक पोस्चर को रोक के रखेंगे, लेकिन वहीं जब आप सलंब भुजंगासन का अभ्यास करते हैं तो इस पोस्चर में बॉडी का वेट एल्बो पर है, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा देर तक ऐसे होल्ड करके रख सकते हैं इस तरीके से। और नॉर्मल ब्रीदिंग करते हुए अपनी जो कूल्हे की मांसपेशियां हैं इसको, हिप्स की जो मसल्स हैं इनको, ग्लूट मसल्स हैं इनको हल्का सा टाइट करके रखिएगा, जिससे वहाँ की मसल्स जो हैं उनमें मजबूती आ पाए इस तरीके से, और ब्रीद करते रहें। इस पोस्चर को भी कम से कम आपको 3 बार अभ्यास करना है और 30-30 सेकेंड या एक-एक मिनट तक होल्ड करके रखना है ऐसे, या कि फिर हर रोज़ जब आप काम करके आएँ घर पर वापस या अपना डे एंड करें तो इस अभ्यास को कर लिया करें। अब पेट के बल लेटकर किए जाने वाले आसन के बाद अब हम पीठ के बल लेटकर किए जाने वाले आसन का अभ्यास करेंगे, जिसका नाम है हैप्पी बेबी पोज या आनंद बाल आसन। तो सबसे पहले पिछला जो अभ्यास किया है उसके बाद थोड़ा रेस्ट कर लें शवासन में। अब शवासन में आराम करने के बाद दोनों पैरों को घुटने से मोड़ लें और घुटने से मोड़ने के बाद अपने घुटने को फ्लोर की तरफ लेके आएं ऐसे, और अपने नी और आपकी एंकल ये एक लाइन में है, आप इसका ध्यान रखें। ऐसे नी और एंकल एक लाइन में है, नी फ्लोर की तरफ है, आपका पैर का पंजा जो है वो सीलिंग की तरफ है, इस तरीके से, ये एकदम डंडे की तरह हो। और फिर उसके बाद इसी तरीके से दूसरे पैर को भी ऐसे उठा लें इस तरीके से, और जो आपके पैर का पंजा है ना इसको अंदर की तरफ से दोनों हाथों से ऐसे पकड़ लें इस तरीके से, ठीक है ना। ध्यान से देखें कि दोनों पैरों को मैंने ऐसे उठाया और घुटने को मैंने फ्लोर की तरफ ऐसे ड्रॉप किया और दोनों पैर के पंजों को अंदर से पकड़ा। बहुत से लोग गलती करते हैं बाहर से ऐसे पकड़ लेते हैं, गलती मत कीजिएगा।
अंदर की तरफ से पकड़िए और फिर पकड़ने के बाद क्या करना है, आपके घुटने को फ्लोर की तरफ ऐसे पुश करना है, इस तरीके से। जब आप ऐसे पुश करेंगे तो लोअर बैक के अराउंड जो टेंशन है वो रिलीज होगी, साथ ही आपकी इनर थाइस पर गजब का खिंचाव आएगा, थाई के आसपास की मसल्स पर गजब का खिंचाव आएगा और ब्लड फ्लो इम्प्रूव होगा पूरी की पूरी पेल्विक रीजन पर। और इस पॉस्चर को कम से कम आप एक मिनट तक होल्ड करके रखें या जितनी ज़्यादा से ज़्यादा देर तक होल्ड करके रख सकते हैं होल्ड करके रखें और नॉर्मल ब्रीदिंग करते रहें। चाहे तो आंख बंद करके ऐसे ही लेटे रहें और पुश करते रहें नीचे की तरफ। ऐसा नहीं कि आपने बस हाथ रख लिया और इसको ऐसे ढीला छोड़ दिया और मतलब ऐसे मूव कर रहे, नहीं, प्रॉपर पुश करना है नीचे की तरफ, तभी वो आपको खिंचाव आएगा। अब गलती बहुत से लोग क्या करते हैं पता है, बताऊं गलती क्या करते हैं कि इसको ऐसे ऐसे रखेंगे, हाथ को ऐसे और नीचे की तरफ ऐसे पुश करेंगे, तो ये जो खिंचाव आ रहा है इसका डायरेक्शन देखिए नीचे की तरफ है, पूरी लोअर बैक पर नहीं आ रहा है। या तो फिर लोग क्या, क्या करेंगे, बहुत खोल के ऐसे अभ्यास करेंगे, फिर भी लोअर बैक पर वो टेंशन नहीं आएगी जब आप पुश करेंगे। तो प्रॉपर जब आप पुश करें ऐसे नीचे की तरफ तो इसका पूरा टेंशन आपकी लोअर बैक पर आप महसूस करें। ऐसे ब्रीथ करते रहे और इतना मीठा आपको ये आ, जो स्ट्रेच है ना, इतना मीठा मीठा लगेगा, मीठा इन द सेंस कि आपको बड़ा आराम मिलेगा। ऐसे ब्रीथ करते रहे, ब्रीथ करते रहे, फिर उसके बाद पोस्चर को रिलीज़ कर दें और अपने दोनों पैरों को इस तरीके से हग कर लें ताकि आनंद बालासन की वजह से जो टेंशन है उसको रिलीज़ किया जा सके। और फिर उसके बाद पवन मुक्त आसन, पेट की मांसपेशियों को अच्छा मसाज मिल रहा है, लोअर बैक की जो मांसपेशियां उनको बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सेशन मिल रहा है। इस पोस्चर को भी ब्रीदिंग करते रहें, ब्रीदिंग करते रहें और आराम से जितनी देर तक भी ऐसे रह सकते हैं रहें। और फिर उसके बाद पवन मुक्त आसन को रिलीज़ कर दें और दोनों हाथों को बॉडी के साइड में रखें और फिर शवासन में लेट जाएं कम से कम पाँच से दस मिनट तक। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से कंडक्ट किया जाता है ताकि देश और दुनिया में कोई भी कहीं भी रह रहा हो वो आसानी से इन क्लासेस के साथ जुड़ के अपने अभ्यास को कर सके। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को कोई भी ज्वाइन कर सकता है, चाहे आप बिगनर हैं, चाहे ऑलरेडी योग का अभ्यास कर, करते हैं और अपनी प्रैक्टिस को और डीपन करना चाहते हैं, या कि फिर आपको कोई लाइफस्टाइल डिसऑर्डर डिसीज़ है जैसे diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure की समस्या, रात में नींद नहीं आने की समस्या, पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या, कंसीव नहीं कर पाते, प्रोस्टेट की समस्या, ऐसी किसी भी समस्याओं के समाधान के लिए ये क्लासेस बड़ी ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं, क्योंकि इन क्लासेस को ज्वाइन करने के बाद जब मेरे साथ रह के स्टूडेंट्स ने अभ्यास किया तो उनकी हेल्थ कंडीशन में बहुत हद तक सुधार आया है। हर दिन हर एक क्लास जो है अलग-अलग तरीके से डिज़ाइन की जाती है और हर एक स्टूडेंट्स के हिसाब से हर एक पोस्चर को मॉडिफाई भी किया जाता है। आपको इन क्लासेस में क्या सीखने के लिए मिलेगा? अलग-अलग तरीके के योगासन, प्राणायाम, मेडिटेशन, योगिक क्लींजिंग टेक्निक और डाइट के बारे में भी आपको गाइड किया जाता है, ताकि आपका जो स्वास्थ्य है वो उसमें लाभ मिल सके, ताकि आपके ओवरऑल स्वास्थ्य में सुधार आ सके। अगर आप इन जूम क्लासेस को नहीं ज्वाइन कर पाते हैं किसी कारण से, कोई बात नहीं, आप मेरे द्वारा डेवलप किए हुए कुछ कोर्सेस हैं, आप उनको परचेस करके अपने घर पे किसी भी वक्त कितनी भी बार इन वीडियोस को प्ले करके अभ्यास अपना शुरू कर सकते हैं। और ये जो कोर्सेज है ना, ये भी कम्प्लीटली बिगनर फ्रेंडली हैं, तो कोई भी इनका अभ्यास आसानी से कर सकता है। इन ऑनलाइन yoga क्लासेस के बारे में अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो मेरी जो Website है W W W dot yoga with Shaheeda dot com, इस Website पर विजिट कर लें, या कि फिर यहाँ पर मैं एक व्हाट्सएप नंबर शेयर कर रही हूँ। इस व्हाट्सएप नंबर पर अगर आप एक व्हाट्सएप कर देते हैं तो आपको एक ऑटो जनरेटेड मैसेज मिलेगा जिसमें कि आपको क्लास के बारे में सारी की सारी जानकारी भेज दी जाएगी। आपने सीख लिए इन योगासनों के अभ्यास, अब आपको हर दिन खुद भी ये अभ्यास करना है। और अगर आपको लगता है कि आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार ऐसी किसी समस्या से परेशान है तो तुरंत इस वीडियो के लिंक को उन तक फॉरवर्ड कीजिए, उनको व्हाट्सएप कर दीजिए, मेल कर दीजिए, जैसे पहुंचाना है बस पहुंचा दीजिए। अगर मेरा प्रयास पसंद आ रहा हो, मेरी कोशिश आपको पसंद आ रही हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मुझे बेहद खुशी होगी। और अगर आप चाहते हैं फ्यूचर में किस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं तो नीचे जल्दी से मुझे कमेंट कर दीजिए, क्योंकि मुझे बेहद खुशी होती है जब आपके सजेस्ट किए हुए टॉपिक पर, आपके बताए हुए टॉपिक पर मैं वीडियो बनाती हूँ। आप सभी अपना, अपने परिवार का खूब ख्याल रखिए और निरंतर योग का अभ्यास करते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलूंगी। नमस्ते।